सानिया मिर्ज़ा से लेके सलमान और सलमान से लेके अक्षय, सभी क्यों दीवाने हैं पवन सिंह के? तो हम आपको बता दें कि सानिया मिर्ज़ा जिनसे पवन सिंह का बड़ा ही पुराना नाता है। जी हाँ, सानिया मिर्ज़ा के ऊपर पवन सिंह ने एक गाना गाया था, सानिया मिर्ज़ा के नथुनिया जान मारले। जी हाँ, इस गाने के बोल इतने ज़्यादा अट्रैक्टिव थे कि जिस तरह अभी पुदीना वाले सॉन्ग पर बवाल मचा हुआ है, उस तरह उस इस गाने पर बवाल मचा हुआ था। चारों तरफ ये गाना बजता था और सानिया मिर्ज़ा को तो इस गाने से इतनी ज़्यादा आपत्ति हो गई कि उन्होंने पवन के खिलाफ पुलिस कंप्लेंट तक दर्ज करवा दी। बाद में इस गाने के लिए पवन को पुलिस के सामने हाजिर भी होना पड़ा, लेकिन मामला वहीं ख़त्म इसलिए हो गया कि इस गाने में ऐसा कुछ भी नहीं था जिसे लेकर सानिया मिर्ज़ा को आपत्ति होती। बाद में जब सानिया ने समझा तो उन्हें गलती का एहसास हुआ। फिर आपको ये भी बता दें कि सानिया मिर्ज़ा के पति ने जब ये गाना सुना, यानी कि शोएब मलिक ने जब ये गाना सुना, तो वो खुद अपने आप को हंसने से रोक नहीं पाए और सानिया को ये कह उठे कि इसमें क्या है, इसमें तो तुम्हारी ही बड़ाई है। खैर, यहाँ तो मामला सानिया और सानिया के नथुनिया का था, लेकिन अब आगे बढ़ते हैं सलमान की तरफ। जी हाँ, आप कहेंगे सलमान और पवन तो अभी तक एक दूसरे से मिले भी नहीं हैं। जी हाँ, मिले नहीं हैं, लेकिन एक जगह का स्टार दूसरे जगह के सुपरस्टार को ज़रूर जानता है। और आपको बता दें कि बिग बॉस में जाने से पहले, खेसारी के जाने से पहले सबसे पहला ऑफ़र पवन सिंह को आया था, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि पवन सिंह ने इस ऑफ़र को ठुकराया, क्योंकि वो जानते थे कि उनके लायक बिग बॉस का प्लेटफॉर्म नहीं है। साथ ही आपको यहाँ ये भी बता दें कि बिग बॉस वालों ने न जाने कितने बार पवन सिंह को अपने शोज़ के लिए ऑफ़र दे चुके हैं, लेकिन पवन सिंह है कि जो अपने इस ऑफ़र को हर बार ठुकरा देते हैं। खैर, आप ये बोलेंगे कि सलमान से कनेक्शन कैसे? वैसे आपको ये बता दें कि जब लगावे लू तू लिपस्टिक गाने से ही सलमान ये जानते हैं कि पवन सिंह भोजपुरी के बहुत बड़े नाम हैं। अब अक्षय कुमार, जी हाँ, अक्षय कुमार और पवन सिंह का एक नाता रहा है। टॉयलेट एक प्रेम कथा के प्रमोशन के दौरान ही अक्षय ने जाना कि पवन यूपी बिहार में बहुत बड़ा ब्रांड है। जब वो एक गांव में पहुंचे अपने फिल्म का प्रमोशन करने, यानी टॉयलेट एक प्रेम कथा का प्रमोशन करने, तब उन्हें पता चला कि यहाँ पवन की ही चलती है और उन्होंने वहाँ के लोगों के सामने जब लगावे लू तू लिपस्टिक गाने पे डांस भी किया। क्या कहेंगे इस बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। हाँ हाँ, हम ये कहेंगे कि हो सकता है आप ये कहें कि ये सारी फेक खबरें हैं, तो जी नहीं, आप इसे वेबसाइट या फिर यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए, आपको इन सारी खबरों का तथ्य मिल जाएगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।